बस ये एक सरल अभ्यास करें, अगर आप ऐसा करते हैं, तो आप एक सार्थक जीवन जीएंगे, मिरा विश्वास कीजिए, अगर आप उस्थिती में सोते हैं, तो आप बहुत अधिक समझदारी के साथ, बहुत अधिक उर्जा के साथ जागेंगे. आम तौर पर भारत में कहा जाता है कि आपको अपना सिर उत्तर की ओर करके नहीं सोना चाहिए. क्या आप यह जानते हैं? अगर आप अपना सिर उत्तर की ओर रखते हैं, और जब रात में आप लेटे हुए या क्षितित स्थिती में होते हैं, तो खून धीरे-धीरे आपके दिमाग की ओर बहने लगेगा. जब दिमाग में खून का बहुत ज्यादा प्रवाह होता है, तो आप शांती से सो नहीं सकते. अगर आप में स्वाभाविक रूप से दिमाग की कमजूरी है, या अगर आप बुजर्ग हैं, तो आपकी नींद में मृत्ति हो सकती है, तो दिमाग की नस फट सकती है, क्योंक चुम्बकी ये खिचाव के कारण उनमें ज्यादा खून बह रहा है, जब आप सीधे बैठे या खड़े होते हैं, तो ऐसा नहीं होता, जिस पल आप लेटते हैं, सिर पर ये खिचाव इतना मजबूत होता है, कि धीरे धीरे खून दिमाग की और बढ़ने की कोशिश करता ह तो इससे बचना जरूरी है, ऐसा सिर्फ उत्तरी गोलार्थ में होता है, अगर आप AUस्ट्रेलिया में है, तो आपको अपना सिर्फ दक्षिंच के और नहीं रखना चाहिए, भारत में आपको अपना सिर्फ उत्तर केोर नहीं रखना चाहिए, आप इसे दूसरी किसी दिशा में रख सकते हैं, ये ठीक है, इसे हमेशा याद रखें कि आप वाकई नश्वर हैं, सिर्फ शब्दों में नहीं, वाकई, आप अभी मर सकते हैं, आप युवा हों या बूरे हों, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप अभी मर सकते हैं, हाया ना, बिस्तर पर लेट पहले अपने बिस्तर पर बैठें और सोचें कि अभी और यहीं आपकी मृत्य होगी आपके पास जीने के लिए सिर्फ एक मिनिट है बस पीछे मुड़कर देखें कि आज आपने जो किया है क्या वो सार्थक था बस ये एक सरल अभ्यास करें और आप वाकई नहीं जानते कि बिस्तर पर होगी या अस्पताल में लेटे हुए होंगे जब हर तरह की चीजें आपसे जुड़ी होंगी कौन जानता है कि ये कैसे होगी पर रोज इस बात का आनंद लें कि आप अपनी मृत्यू शया पर बैठें और पीछे मुड़कर देखते हैं कि आज जिस तरह से मैं जो कुछ भी आपने इकठा किया है शरीर मन की चीजें चीजें चोटी चीजों को अंदेखा ना करें ये चोटी चीजें बड़ी चीजें होती हैं मैंने देखा है कि कैसे लोग अपने तक्ये को भी साथ रखते हैं क्योंकि तक्या बहुत महत्वपूर्ण है तो आपका तक्या आपके जूते अगर आपके रिष्टे हैं तो रिष्टे जो कुछ भी आपने इकठा किया है उसे एक तरफ रख कर सोएं अगर आप उस थिती में सोते हैं तो आप बहुत अधिक समझदारी के साथ बहुत अधिक ऊर्जा के साथ जितनी आपने सोची होंगी उससे कहीं अधिक संभावनाओं के साथ जागेंगे बस जीवन के रूप में सोएं, एक पुरुष के रूप में नहीं, एक महीला के रूप में नहीं, इसके या उसके रूप में नहीं सब को जलक कर दीजिए ये बहुत आसान हो रहा है, बस सोने की साधना कम से कम इतना तो आपको करना ही चाहिए